Good morning class six हम Geography पढ़ रहे हैं और चैप्टर नंबर फाइव का हम सेकंड पार्ट पढ़ पढ़ रहे हैं। अब मैं आगे आपको पढ़ाने वाली हूँ। ठीक है? देखिए हाइड्रोस्फीयर की बात करते हैं। हाइड्रोस्फीयर डोमेन ऑफ़ वाटर जो कि कवर करते हैं seventy one percent of earth surface ठीक है ना? इसकी वजह से हम इसे हाइड्रोस्फीयर बोलते हैं। इसके अंदर हमारे ocean sea river lakes ice sheet underground water water vapours ये सब कुछ आता है। जो ओशियंस और सी होते हैं, जिसमें हमारा सेल्ट वाटर लेक रिवर ये सब हमारे फ्रेश वाटर में आते हैं। नाइन्टी सेवन परसेंट हमारा अर्थ का जो वाटर है वो रिजर्व है, जो कि ओशियंस में अवेलेबल है। जो ओशियंस होते हैं सी होते हैं बेज होते हैं, वो कनेक्ट होते हैं एक दूसरे से। इसकी वजह से जो वाटर का लेवल है वो हमेशा सेम रहता है मोस्टली जगहों पर मतलब ऑलमोस्ट सब जगह पर। जो हमारा साउथर्न हेमिस्फीयर है, वो कवर्ड है हमारा ओशियन से सी से। इसकी वजह से हम उसे वाटर हेमिस्फीयर बोलते हैं। Important ocean in the world five oceans हमारे हैं Pacific Atlantic Indian Arctic Antarctica इसके बारे में हम एक एक करके आपको बताने वाले हैं पैसिफिक ओशियन देखिए पैसिफिक हमारा सबसे लार्जेस्ट ओशियन है, ठीक है ना? और ये कवर होता है हमारा one third of the globe. Globe का हमारा वन थर्ड पोर्शन में जो पैसिफिक ओशन है, ये हमारा सर्कुलर होता है शेप में। ठीक है ना? नॉर्थ एंड साउथ के साथ होता है। अमेरिका, जो कि लाई करते एक साइड में, और एक साइड एशिया होता है, ऑस्ट्रेलिया होता है, दूसरी साइड इसके लाई करता है। इसके अलावा जो नॉर्थ है, वो हमारा लिंक है आर्टिक ओशन के। ठीक है ना? और वो मर्ज है हमारे साउथ, क्योंकि मर्ज है हमारे अटलांटिक एंड इन ओशन के। जो हमारा मरीना ट्रेंच है, वो हमारा eleven zero two two metre below है सी लेवल के। ठीक है ना? जो डीपेस्ट पॉइंट है हमारा अर्थ का, वो लाई करता है इसी ओशन में। ठीक है ना? जो हमारी कोस्ट लाइन है, वो हमारी इतनी सेंटीमीटर है, one three five six six three kilometre. जो एवरेज डेप्थ है हमारी पैसिफिक ओशन की, वो हमारी four zero three zero metre है। अटलांटिक ओशन की बात करते हैं, हमारा सेकंड लार्जेस्ट ओशन है, जो कि एस शेप में है। ये सराउंडेड हमारे दो अमेरिकन से। जो वेस्टर्न साइड है, ठीक है ना, जिसमें यूरोप और अफ्रीका हमारे आते हैं, जो कि ईस्टर्न साइड में पड़ते हैं। इसके अलावा जो इसकी लेंथ है one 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 eight six six kilometre available है। जो कोस्टल लाइन है हमारी अटलांटिक ओशन की, वो काफ़ी लंबी है, इरेगुलर है, ठीक है ना, जो कि क्या करती है, आइडियल लोकेशन प्रोवाइड करती है हमारे नेचुरल पोर्ट्स को, हार्बर्स को। ये हमारा बिजिएस्ट ओशन है। मिलवर्क डीप जो है प्यूर्टो रिको ट्रेंच ये हमारा डीपेस्ट पॉइंट है अटलांटिक ओशन का। इसकी डेप्थ जो है वो eight six zero five metre below है सी लेवल के। इसका जो एवरेज डेप्थ है वो three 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 zero metre है। इंडियन ओशन की बात करते हैं, इंडियन ओशन हमारा थर्ड लार्जेस्ट ओशन है वर्ल्ड का। इसके अलावा जो ओशन है उसको हमारे कंट्री के नाम पे डाला गया है। ये हमारा ट्रायंगुलर शेप में है। इंडिया जो है वो लोकेटेड होता है हमारा हेड ऑफ द ओशन, ठीक है ना, जो कि हमारा अफ्रीका के साथ लाएँगे वेस्ट में और ऑस्ट्रेलिया के साथ लाएँगे ईस्ट में। जो ओशन है वो हमारी एक तरह से कोस्टल लाइन है, six six five two six kilometre है और जो इसकी डेप्थ है seven two five eight metre है। जो जावा ट्रेंच है वो डीपेस्ट पॉइंट है हमारे ओशन का। आर्टिक ओशन की बात करते हैं, आर्टिक ओशन हमारा स्मॉलेस्ट ओशन है। ये लोकेटेड है हमारा आर्टिक सर्कल के साथ और सराउंडेड है नॉर्थ पोल से। ये जो ओशन है वो लाई करता है हमारा north of the North America, Europe and the Asia. ये रिमेन हमारा कवर्ड है, काफ़ी थिन शीट, थिक शीट होती है हमारे आइस की, उससे पूरी साल ये कवर्ड रहता है। इसके अलावा जो कोस्ट लाइन है हमारी four five three eight nine kilometre, वो हमारी क्या है, डेप्थ है इसकी, जो कि four four six five metre है फ्रॉम, फ्रॉम बेसिन, जो कि डीपेस्ट पॉइंट है इस ओशन का। अंटार्कटिक ओशन की बात करते हैं, Pacific, Atlantic and Indian Ocean merge होते हैं हमारी एक जगह पर, जो कि कलेक्टिवली कलेक्ट होकर हमें अटलांटिक ओशन बोला जाता है। ये जो ओशन है जिसको हमारा साउथर्न ओशन के नाम से भी जाना जाता है, ये हमारा सराउंडेड है लैंडमार्क्स, लैंडमास ऑफ अटलांटिक। इसकी जो कोस्टल लाइन है वो सत्रह नाइन सिक्स एट किलोमीटर है। इसका जो डेप्थ पॉइंट है वो seven two three five metre है, जो कि साउथ सैंडविच बोला, साउथ सैंडविच ट्रेंच जो डीपेस्ट पॉइंट है इसका वो बोला जाता है। इसके अलावा हम अदर वाटर बॉडीज़ की अगर बात करते हैं, ठीक है ना, अदर वाटर बॉडीज़ में हमारे और भी सारे ओशंस आते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा स्मॉल वाटर बॉडीज़ में आते हैं, जो कि पार्शियली एनक्लोज्ड है हमारे लैंड से, ठीक है ना। हमारा स-, आ, जो सेल्ट वाटर बॉडीज़ है हमारे पानी का, वो उनको क्या बोला जाता है, मतलब नमकीन पानी किसको बोला जाता है, सी को बोला जाता है, ऑब्वियस है। जो अरेबिक सी है, नॉर्थ सी है, मेडिटेरियन सी है, ब्लैक सी है, कैस्पियन सी है, यह हमारे इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं। एटमॉस्फेयर की बात करते हैं, एटमॉस्फेयर हमारा, हमारी जो अर्थ है वो सराउंडेड है एक थिन लेयर से, थिन लेयर ऑफ एयर, ठीक है, जो कि काफ़ी असेंशियल है हमारे लाइफ के लिए, ठीक है ना। ये जो, आ, ये हमारी थिन लेयर की, थिन लेयर ऑफ ब्लैंकेट की तरह एक्ट करती है, जो कि प्रोटेक्ट करती है हमारी अर्थ को एक्सट्रीम टेम्परेचर से, जो कि सन की रेज हमारी अर्थ पर आती हैं। यहाँ पे रहकर हम एयर को ब्रीथ कर सकते हैं। ये एक्सटेंड हो जाती है हमारी one six zero zero kilometre, जो कि हमारा अर्थ का सरफेस है उसके बराबर ये एक्सटेंडेड है। इसके अलावा इसमें बहुत सारी गैसेस और असेंशियल चीज़ें जो हमारी लाइफ के लिए वो इसमें कंटेंट होती हैं।
Conti constituent of the atmosphere जो हमारा एटमॉस्फेयर है वो हमारा मेडअप है काफ़ी ज़्यादा मिक्सचर ऑफ गैसेस के थ्रू, जिसमें 78% हमारी नाइट्रोजन होती है, 21% हमारी ऑक्सीजन होती है, 1% हमारी आर्गन होती है। कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर वेपर और इसके अलावा भी काफ़ी अदर गैसेस हमारी अवेलेबल होती है। नाइट्रोजन हमारा काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि उससे हमारी जो सॉइल की फर्टिलिटी है वो हमारी बनी रहती है। प्लांट्स जो है वो इसकी वजह से ग्रो करते हैं। ऑक्सीजन के थ्रू हमारे प्लांट्स ज़िंदा रहते हैं, ब्रीथ करते हैं ऑक्सीजन को। जो कार्बन डाइऑक्साइड है, सॉरी ऑक्सीजन इंसान लेते हैं, सॉरी ऑक्सीजन इंसान ब्रीथ करते हैं, जिसकी वजह से हमारी लाइफ सस्टेन है। कार्बन डाइऑक्साइड से हमारे प्लांट्स के अंदर मैन्युफैक्चरिंग होती है फूड की और उसको ही वो एब्जॉर्ब करते हैं, ठीक है ना। इसके थ्रू हमारी जो हीट है वो हमारी आ, मतलब उसके थ्रू हमारा फोटोसिंथेसिस होता है और उसके थ्रू हमारे प्लांट जो है उसके थ्रू खाना बना पाते हैं, ठीक है ना। इसके अलावा जो हमारी हीट जो एब्जॉर्ब होती है वो हमारी अर्थवॉर्म के थ्रू होती है। ओजोन लेयर और अदर गैसेज है वो स्मॉल क्वांटिटी में हमारे काफ़ी ज़्यादा एक्सट्रीम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस रखते हैं। इसके अलावा जो हमारी अर्थ है, ठीक है ना, उसके पास हमारी काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेज जो हमारी सन से रिलीज़ होती हैं और डायरेक्ट अर्थ पर आती हैं वो थोड़ी हार्मफुल होती हैं, ठीक है ना। लेयर्स ऑफ एटमॉस्फेयर की बात करते हैं। जो एटमॉस्फेयर है वो हमारा फाइव लेयर्स में डिवाइडेड है, ठीक है ना। आ, उसमें जो कंपोजिशंस है वो हमारे टेम्परेचर हुए, अदर प्रॉपर्टीज़ हुई, और जो हमारी अर्थ स्टार्ट होती है वो सरफेस जो आते हैं उसमें हमारे जो एटमॉस्फेयर की जो लेयर्स हैं उसमें ट्रोपोस्फियर, स्ट्रेटोस्फियर, मेसोस्फीयर, थर्मोस्फीयर और एग्जॉस्फियर आता है। ये हमारी थिकनेस जो है हमारी इनकी लेयर्स की डिफर डिफर होती हैं। जो ह्यूमन एक्टिविटीज़ होती हैं उसकी वजह से हमारे वेदर्स चेंजेस, लोएस्ट लेवल पे हमारा काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है जो कि हमारे ट्रोपोस्फियर होती है। एटमॉस्फेरिक प्रेशर की बात करते हैं। एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो हमारी एयर है उसका अपना एक वेट होता है, अपना एक एग्जर्ट प्रेशर होता है जो कि सरफेस ऑफ द अर्थ पे कंटिन्यूसली लगता रहता है और वो चेंज भी हो होता रहता है हमारी हाइट की वजह से, हाइट की वजह से और टेम्परेचर की वजह से। ये हमारा डेनेस नियरेस्ट पॉइंट है हमारा अर्थ सरफेस का। यहाँ पे जो प्रेशर है वो काफ़ी ज़्यादा हाईएस्ट रहता है। जो एटमॉस्फेयर है उसमें जो प्रेशर है वो डिक्रीज़ होता है अगर हम हाइट के साथ इंक्रीज़ करते हैं तो। जो एयर है वो काफ़ी ज़्यादा थिनर होती है यहाँ पर, जो थिनर होती है वो काफ़ी ज़्यादा ऊपर तक जाती है। जो टेम्परेचर है वो डिक्रीज़ होगा अगर हम हाइट पर इंक्रीज़ करते हैं तो। जो एरिया होता है जहाँ पर हमारा हाई टेम्परेचर रहता है वहाँ पे हमारा जो एयर प्रेशर होता है वो काफ़ी लो रहता है। जो एयर है वो हमारी एक्सटेंड होती है तो बट वहाँ पे जो कोल्डर प्लेस, एक कोल्डर एयर एरिया का जो प्रेशर होगा काफ़ी ज़्यादा हाई होगा। एक तरह से बोल सकते हैं कि it is the difference in the atmospheric pressure over the difference area. जो हमारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो डिफरेंट डिफरेंट जगह पर डिफरेंट डिफरेंट शो करता है, क्योंकि एयर हमारी हमेशा मूव करती रहती है। जो मूविंग एयर होती है उसे हम विंड बोलते हैं। विंड हमेशा ब्लो करती है हायर प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ। इसकी वजह से हमारे वेदर में चेंजेस आते हैं। ठीक है, अब इसके बाद हम बायोस्फीयर की बात करते हैं। जो बायोस्फीयर है एक तरह से हमारा नैरो जोन आता है जो कि कॉन्टेक्ट करता है हमारे लिथोस्फीयर के साथ, हाइड्रोस्फीयर के साथ, एटमॉस्फेयर के साथ। ठीक है ना, ये तीनों एक साथ कांटेक्ट में आते हैं। जो बायोस, बायो का जो मतलब है वो होता है लाइफ। ठीक है ना, ये हमारी स्फीयर में आती है जिसकी वजह से हमारी पूरी लाइफ एग्जिस्ट करती है हमारी अर्थ के अंदर। एक अर्थ हमारा एक यूनिक प्लेनेट है जिसमें ह्यूमन बीइंग रह सकते हैं, एनिमल्स रह सकते हैं, प्लांट रह सकते हैं, अदरवाइज किसी और प्लेनेट में ऐसा पॉसिबल नहीं है। यहाँ पे बैक्टीरिया भी हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा सर्वाइव है, बैक्टीरियाज हुए, हमारे ऑर्गेनिज्म हुए, ये भी यहाँ पे एग्जिस्ट करते हैं, ग्रो करते हैं बायोस्फीयर के अंदर ही। ठीक है ना, और एक सुटेबल हैबिटेंट बनाते हैं जिसे कि हर कोई यहाँ पे शांतिपूर्वक रह सकता है। प्लांट्स एंड एनिमल्स हमारे दो और डिवीज़न है हमारे लिविंग, ये तरह मतलब एक तरह से हमारे लिविंग ऑर्गेनिज्म है। ये इंटरकनेक्टेड होते हैं एक दूसरे से। ठीक है ना, सेम टाइम पे डिपेंडेंट रहते हैं, इमीडिएटली सराउंडेड मतलब एक दूसरे के आसपास ही रहते हैं। जो सराउंडिंग्स हैं इनके आसपास की, जो हमारे ऑर्गेनिज्म है वो सर्वाइव करते हैं। ये ऑर्गेनिज्म, प्लांट्स, एनिमल जितने भी हमारे हैं, ह्यूमन बीइंग मिलकर ही हमारे एनवायरनमेंट तैयार होता है। इसमें हमारे तीन डोमेन्स आते हैं जिसमें लैंड, एयर, वाटर होता है, जो कि इंटरेक्ट करता है एक दूसरे से, एक दूसरे की वजह से इनमें कुछ इफेक्ट्स भी आते हैं। जो चेंजेस होता है वो इन्हीं की वजह से हमारा होता है, और जो चेंजेस है वो ऑटोमेटिकली हमें शो होने दिखेंगे। इसलिए एक बैलेंस हमारे एनवायरनमेंट में रहना, एनिमल्स, प्लांट, ह्यूमन बीइंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर बैलेंस नहीं रहेगा तो जो हमारी पूरी साइकिल है हमारे एनवायरनमेंट की वो डिस्टर्ब हो जाएगी, जिसकी वजह से हमारी भी साइकिल अफेक्टेड होगी। ठीक है, ह्यूमन एक्टिविटी और एनवायरनमेंट की बात कर लेते हैं। जो हमारी ह्यूमन पॉपुलेशन है वो इंक्रीज़ कर रही है रैपिडली। ठीक है ना, इंक्रीज़ होने की वजह से जो डिमांड है खाने की, पीने की, रिसोर्सेज की, वो हमारी इंक्रीज़ हो रही है, जिसकी वजह से जो फूड है, जो मिनरल्स है वो भी इंक्रीज़ होने चाहिए। ट्रीज़ जो है उन्हें कट करा जा रहा है लार्ज एरिया पे, लार्ज स्केल पर। जो मिनरल्स है वो सबको चाहिए रैपिडली। ठीक है ना, क्योंकि बिना मिनरल के हम सर्वाइव नहीं कर सकते।
इसके अलावा डिफॉरेस्टेशन हो रहा है। डिफॉरेस्टेशन इस डिफॉरेस्टेशन की वजह से हमारा रेनफॉल कम हो रही है, हमारे डेजर्ट बनते जा रहे हैं। ठीक है ना? जो पॉल्यूट हमारा एनवायरनमेंट है, हमारे रिवर्स है, हमारा एटमॉस्फेयर है, क्या हो रहा है? पॉल्यूट हो रहा है। ठीक है ना? हमारा एम्बिशन हो रहा है मतलब हमारी जो इंडस्ट्रीज़ उसमें धुआँ निकलता है व्हीकल्स जो है वो इंक्रीज हो, जिसकी वजह से हमारा कार्बन डाइऑक्साइड काफ़ी ज़्यादा एटमॉस्फेयर में इंक्रीज होता है। ठीक है ना? इसकी जो रिजल्टिंग है, उसकी वजह से हमारा राइज इन द टेम्परेचर रहता है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ेगी तो टेम्परेचर में क्या होगा? हमारा टेम्परेचर हमारा ऑटोमेटिकली इंक्रीज होगा, जिसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग है। ग्लोबल वार्मिंग एक सीरियस कंसिक्वेंस है, काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है। ठीक है ना, हमें ये समझना चाहिए कि अगर हमें यहाँ पे रहना है तो हमें अपने साथ साथ एनवायरनमेंट की भी सुरक्षा करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है ना ना तो हम एक तरह, क्योंकि हम बहुत ही ज़्यादा लालची हो चुके हैं, हम लैक ऑफ कंसर्न हो चुके हैं अर्थ को लेकर। ठीक है ना, इसलिए हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी है कि हम एक बैलेंस बना के रखें अपनी नेचर में। हम पॉल्यूशन चेक करते रहें, लैंड्स का, एयर का, वाटर, हो सके तो करें ही ना। ठीक है ना, ये जो हमारी अर्थ है वो स्टिल ब्यूटीफुल रह सकती है, जैसे पहले थी अब है, रह सकती है। लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि हमारे एनवायरनमेंट में एक बैलेंस मेंटेन रहना चाहिए, हमारे नेचर के लेकर, हमारे मैन को लेकर। जैसे कि आप लोग को पता भी होगा इस टाइम कोरोना वायरस ने कितना ज़्यादा अटैक कर रखा है हमारी, हमारे ऑल ओवर द वर्ल्ड, कितना लोग अफेक्टेड है। स्कूल्स नहीं खुल रहे हैं, यहाँ काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम, आप डॉक्टर के पास नहीं जा सकते। तो ये चीज़ें क्यों हो रही है, इम्बैलेंस क्यों हो रहा है? क्योंकि हम पेड़ों को काटते जा रहे हैं, हम इतने ज़्यादा लालची हो गए हैं, हम इतने ज़्यादा अपने मतलब मोह में पागल हो चुके हैं, अंधे हो चुके हैं कि हमें एनवायरनमेंट नहीं दिख रहा, हम जानवरों को मार रहे हैं। ठीक है ना, हम जानवरों को मार रहे हैं, हम पक्षियों को मार रहे हैं, तो हमारे पास जब ये चीज़ें नहीं बचेंगी तो हम कैसे सर्वाइव, जब ये नहीं बचेंगे तो हम नहीं बचेंगे, क्योंकि इन, क्योंकि डायरेक्टली हम प्लांट्स के ऊपर डिपेंडेंट है, प्लांट्स हमारे ऊपर डिपेंडेंट है। तो अगर हम प्लांट्स को ही ख़त्म कर देंगे तो हम सर्वाइव कैसे करेंगे, क्योंकि प्लांट्स तो हमें ऑक्सीजन देते हैं। ठीक है ना, और हम जो छोड़ते हैं कार्बन डाइऑक्साइड वो हमारे प्लांट्स लेते हैं, तो बोल तो बिल्कुल ही इम्पॉसिबल हो जाएगी। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट्स लगाएँ, ज़्यादा से ज़्यादा पॉल्यूशन ना करें, कंट्रोल करें पॉल्यूशन के ऊपर। ठीक है ना। फाइनली चैप्टर आपका ख़त्म हो चुका है। किसी को कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Bye, take care.